नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों, government of India department of atomic energy, इसमें एक directorate of construction service and estate management है, इसमें एप्लीकेशन निकली है, फॉर्म भरा जा रहा है आप लोगों के लिए। तो दोस्तों इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो देखिए लास्ट डेट आप लोग अभी ध्यान रख लीजिए, 29 अप्रैल 2022 तक के लास्ट डेट है। एडवर्टाइजमेंट नंबर है DCSEM/01/2022। तो इस एडवर्टाइजमेंट के अंतर्गत यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकली है, तो इसको कंपनी के बारे में जान लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर टेक्निकल ऑफिसर पोस्ट क्या है, तो टेक्निकल ऑफिसर का पोस्ट है technical officer group A level 10 का पोस्ट है, जिसमें देखिए टेक्निकल ऑफिसर, टेक्निकल ऑफिसर यहाँ पर सिविल का कितने वैकेंसी है, तो 2 वैकेंसी है, जिसमें कि बीई बीटेक मांगा गया है सिविल इंजीनियरिंग में 60% मार्क के साथ। और देखिए मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है यहाँ पर कितना, तो यहाँ पर देखिए एलिजिबल्स अनरिजर्व है ही नहीं, ओबीसी का यहाँ पर 38 ईयर्स और एससी के लिए 40 साल रखी गई है। उसके देखिए टेक्निकल ऑफिसर Mechanical के लिए यहाँ पर कितनी वैकेंसी है, तो एक वैकेंसी है सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर ओबीसी के लिए है, तो ओबीसी के लिए है एक सीट है। और बी बीटेक Mechanical में मांगी गई है 60 साल और इसमें 38 साल आपको एज लिमिट रखी गई है, तो इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा। In the case the response is more, DCSEM reserve the right to restrict the number of the candidate to be called for the interview by conducting a screening test to the eligible candidate. यानी कि ज़्यादा अगर यहाँ पर कैंडिडेट होंगे तो उनका स्क्रीनिंग किया जाएगा, वैसे इंटरव्यू होने वाला है, तो फाइनल सिलेक्शन जो है इंटरव्यू के बेसिस पे ही होने वाला है। ये तो टेक्निकल ऑफिसर की बात हुई। अब देखिए यहाँ पर साइंटिफिक असिस्टेंट का पोस्ट है, ध्यान रखिए यहाँ पर साइंटिफिक असिस्टेंट का पोस्ट है, ग्रुप बी लेवल 6 का है, जिसमें पे मैट्रिक 35,000, यहाँ पर एंट्री पे 35,400 होगा, प्लस डीए वगैरह जो भी होगा। और इसमें देखिए साइंटिफिक असिस्टेंट सबसे पहले सिविल की कुल मिलाकर 6 वैकेंसी है, जिसमें मांगी गई है डिप्लोमा, डिप्लोमा मांगी गई है साठ से साठ परसेंट मार्क्स के साथ। देखिए 3 साल टेंथ के बाद या फिर 2 साल अगर ट्वेल्थ के बाद किए हैं तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल्स हैं। अब देखिए यहाँ पर मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है, अनरिजर्व के लिए 30 साल रखी गई है, ओबीसी के लिए 33 साल, ईडब्ल्यूएस के लिए 30 साल। और उसके बाद देखिए साइंटिफिक असिस्टेंट आपको Mechanical का कुल मिलाकर 2 वैकेंसी है, जिसमें कि डिप्लोमा मांगी गई है Mechanical में 60% मार्क के साथ, 3 साल का डिप्लोमा होना चाहिए टेंथ के बाद और 2 साल का डिप्लोमा होना चाहिए टेन प्लस टू के बाद। और यहाँ पर अनरिजर्व के लिए जो एज लिमिट है वो 30 साल है। और उसके बाद देखिए साइंटिफिक असिस्टेंट यहाँ पर ध्यान रखिए साइंटिफिक असिस्टेंट Electrical में भी 2 वैकेंसी है, जिसमें कि डिप्लोमा मांगी गई Electrical में और यहाँ पर एज लिमिट सेम है। अब देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होने वाला है, तो देखिए सिलेक्शन जो है वो पर्सनल इंटरव्यू के आधार पे ही होने वाला है, पर्सनल इंटरव्यू के आधार पे होगा। तो लेकिन यहाँ पर इंटरव्यू में होने से पहले आपको ज़्यादा अगर कैंडिडेट जाएंगे तो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा और इंटरव्यू के लिए होगा आपको जो है वन रेशियो फाइव में। Marks secure in the screening test वो आपको फाइनल सिलेक्शंस में नहीं काउंट होगा। और देखिए टेस्ट अगर होता है तो यहाँ पर 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे जिसमें कि वन आवर आपको मिलेंगे। और देखिए रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन से ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वेश्चन क्या होगा तो रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन से होगा और मार्किंग स्कीम तीन मार्क्स होगा और वन थर्ड निगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहने वाला है। उसके देखिए टेक्नीशियन का भी पोस्ट निकला है, जिसमें कि प्लम्बिंग के लिए, जिसमें आईटीआई मांगा गया है। इसमें देख लीजिए कारपेंटरी के लिए, मैसनरी के लिए, फिटर के लिए, उसके बाद एयर कंडीशनिंग के लिए, Electrical के लिए टेक्नीशियन, जिसमें कि आईटीआई मांगा गया है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा। आईटीआई का सिलेक्शन प्रोसेस प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा, उसके बाद एडवांस टेस्ट होगा, उसके बाद देखिए अलग अलग यहाँ पर स्किल टेस्ट वगैरह सब कुछ होने वाला है। तो देखिए यहाँ पर अब बात कर लेते हैं कि recruitment norms of the scientific assistant B and the technician prescribe the eligibility criteria in the terms of the minimum qualification and the percentage of the marks. However, if the candidate with the higher qualification opted for the selection to the post prescribed of the lower qualification, they will not be denied in the principle the opportunity of their recruitment subject to their possessing the essential qualification. Such candidates who are already overqualified or likely to complete the process of acquiring higher qualification after the recruitment with not less than 60% mark will not be considered for the promotions on the basis. तो देखिए यहाँ पर बात कही गई कि उनको लिया जाएगा लेकिन प्रमोशन वगैरह ये सब नहीं दिया जाएगा। तो इसको थोड़ा सा देखिए एज रिलैक्सेशन वगैरह सब कुछ यहाँ पर आपको दिया जाएगा। एडिशनल बेनिफिट, अब देखिए एप्लीकेशन फ़ीस कितना होगा, तो देखिए टेक्निकल ऑफिसर के पाँच सौ रुपया होगा, साइंटिफिक असिस्टेंट का पाँच सौ रुपया होगा और टेक्नीशियन बी के लिए यहाँ पर ढाई सौ रुपया होगा। और यहाँ पर देखिए S C S T female ex serviceman P W D को यहाँ पर एक्सेप्टेड है, इनको कोई भी फीस देने की जरूरत नहीं है। यानी कि ये आपको सिर्फ और सिर्फ जनरल ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट ही यहाँ पर फीस पे करेंगे। अब देखिए अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई यहाँ पर ऑफलाइन करना है। जी हाँ दोस्तों, ऑफलाइन करना है आपको। इस एडवर्टाइजमेंट का pdf आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और वहाँ से आप इसको फॉर्म भर के आपको देखिए ए फोर साइज पेपर में आपको इसको प्रिंट आउट निकालना है। उसके बाद अच्छे से भर लेना है हिंदी और इंग्लिश में। तो यहाँ पर उसके बाद इन्वेलप पे आपको इस तरह से लिखना है application for the post of post code against advertisement number, application should be address. तो इस एड्रेस पे आपको पहुंचा देना है। और अगर एक से ज़्यादा एप्लीकेशन भरते हैं तो आपको क्या करना है कि सेपरेट भरना होगा। और देखिए रिसेंट यहाँ पर फोटोग्राफ दो अलग से अटैच करना होगा। अब देखिए candidate are advise to submit duly application available on our website. तो देखिए DCSEM dot G O V dot in पर मिल जाएगा आपको, जो भी मांगा जाएगा फॉर्म भरते समय आपको यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा, सब कुछ अच्छे तरह से भर लेना है। और यहाँ पर देखिए इस तरह से आपको सर्टिफिकेट वगैरह जितना होगा सब कुछ आपको अटैच कर लेना है और उसके बाद भेज देना है। तो देखिए यहाँ पर सर्टिफिकेट वगैरह जितना होगा सब अच्छे से कर लेना है। और यहाँ पर देखिए और कोई अगर बात यहाँ पर देखिए आपको नेचर ऑफ ड्यूटीज़ क्या रहने वाला है सब कुछ बता दिया गया है। तो एक बार एडवर्टाइजमेंट को अच्छे से ज़रूर पढ़ लेना है। तो वार्निंग वगैरह यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है। अब देखिए फॉर्म किस तरह से भरना है, तो देखिए परफॉर्मा ऑफ द एप्लीकेशन, इसी को प्रिंट आउट निकालना है। यहाँ पर अपना फोटोग्राफ चिपकाएगा, यहाँ पर आवेदन नंबर, उसके बाद डेट ऑफ द रिसिप्ट। तो ये किसके लिए है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको भरना नहीं है, फॉर ऑफिस यूज ओनली है।
उसके बाद देखिए पोस्ट कोड नंबर यहाँ पर आपका डालना है, ये सब आपको डालना है, आधार नंबर, उसके बाद नाम जो है first name, middle name, father's name, mother names, ये सब आपको भर लेना है। यानी कि जो ऑफिस यूज़ के लिए है उसको सिर्फ नहीं भरना, बाकी सब कुछ अपना भर लेना है और अच्छे से इसको भरना है और उसको दिए गए एड्रेस पे ज़रूर भेज देना है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये ऑफलाइन है लेकिन इसमें अब देखिए यहाँ पर आपको detail of the demand draft, यानी कि पैसे आपको कि, किस में करना है, तो डिमांड ड्राफ्ट में आपको जो है रूप में देना है। तो यहाँ पर name of bank, DD number, date of demand draft, amount और कोई जानकारी है तो ये सब देना है। डिक्लेरेशन यहाँ पर साइन करना है और देखिए declaration for the candidate seeking reservation, OBC, OBC certificate वगैरह आपको बनवा लेना है और भी जितने डॉक्यूमेंट आपको बनवाने हैं बनवा लीजिएगा और साथ में अटैच करके भेज दीजिएगा। और यहाँ पर जो भी होगी आपको बता दी जाएगी ईमेल के थ्रू और वेबसाइट पे आती रहती है। तो आपको क्या करना है, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है क्योंकि मैं यहाँ पर सब कुछ जो है बताते रहता हूँ। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई जरूर यहाँ पर दोस्तों ज़रूर जो है वीडियो को शेयर करिए। यहाँ पर देखिए एक लास्ट में फॉर्म है कि आपको देखिए claim for the reimbursement of the travelling expenses of the candidate call for the screening test, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रख लीजिए। सो दोस्तों इस वीडियो में इतना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। So thank you.